हाय एवरीवन, मैं सुष्मिता त्रिपाठी स्वागत करती हूँ आप सभी का 7 minute tricks जो कि हिस्सा है Unacademy का। स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। और देख लो भी, जितने भी लोग सेशन को देख रहे हो, आप लोगों को बता दिया जाए कि Unacademy की सब्सक्रिप्शन जो है अभी इसकी रेट बढ़ने वाली है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जैन, ठीक है। तो आप लोगों की जो डिमांड थी कि अभी इसकी प्राइस को हाइक ना किया जाए, ठीक है, तो प्राइस हाइक जो डेट है ये एक्सटेंड कर दी गई है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जैन तक। अगर आप लोग चाहते हो सब्सक्रिप्शन लेना तो बिल्कुल अभी ले सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना होता है, Unacademy पे जाना होता है और आप कोई भी कोर्स आपको चाहिए उसके लिए आप ये कोड यूज़ कर सकते हो ए वी पी टेन। इस कोड को यूज़ करोगे तो आपको टेन परसेंट ऑफ मिलता है। इसके साथ ही साथ में जितने भी कोर्सेज हैं सभी कोर्सेज में आप लोग जो है टेन परसेंट अवेल करके उसे देख सकते हो। अभी फिलहाल में आपके कॉम्बो पैकेजेस भी आ चुके हैं, so if you people are interested आप लोग कॉम्बो पैकेज भी सिलेक्ट कर सकते हो, जिसमें आपको रेलवे, एसएससी, बैंकिंग सभी की जो है वीडियोस मिलेंगी, सभी के रिकॉर्डेड कंटेंट्स, जो भी आपके प्रैक्टिस क्वेश्चंस होंगे सब कुछ मिलेगा, ठीक है। तो चलो अब चलते हैं। और देखो, जैसा आप सभी को पता है, इस चैनल पे हर शाम और सुबह सात मिनट की ट्रिक आती है अलग अलग विषय पर, ठीक है। तो अभी हम लोग gk की बात करेंगे और gk में हम लोग देखने वाले हैं मिस वर्ल्ड। ध्यान दीजिएगा, मिस वर्ल्ड, इनके बारे में बात करेंगे कि भारत की तरफ से मिस वर्ल्ड की विजेताएं अभी तक कौन कौन रही हैं। कभी कभी पूछ लेता है। सबसे ज्यादा कंफ्यूजन कहाँ होता है, मिस अर्थ हो गया, मिस वर्ल्ड हो गया, मिस यूनिवर्स हो गया। तो कई कई बार क्या होता है, अब जैसे Sushmita Sen was Miss Universe, लेकिन हम लोग कई कई बार उन्हें मिस वर्ल्ड बोल देते हैं, ठीक है। तो ये त, ये चीज हमें नहीं करनी है, okay. Now let us start और देखते हैं कि कौन कौन सी मिस वर्ल्ड विनर्स रही हैं इंडिया की तरफ से। सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं इस प्रतियोगिता के बारे में थोड़ी सी बातें। तो देखो, ये सबसे पुराना रनिंग ब्यूटी पेजेंट्स होता है, ठीक है, सबसे पुराना अभी तक का माना गया है। नाइनटीन फिफ्टी वन में इसकी शुरुआत की गई थी। अच्छा, शुरुआत किसके द्वारा की गई थी? एरिक मोर्ले के द्वारा, ठीक है। एरिक मोर्ले के द्वारा इसकी nineteen fifty seven, अ, नाइनटीन फिफ्टी वन में शुरुआत की गई थी। कहाँ पर? यूनाइटेड किंगडम में इसको शुरू किया गया, ठीक है, यूनाइटेड किंगडम। ये छोटी छोटी बातें हैं ना जिन्हें आप लोगों को अपने ध्यान में रखनी होंगी। इसके अलावा चार और बड़ी प्रतियोगिताएं होती हैं विश्व सुंदरी को देखते हुए। कौन कौन सी प्रतियोगिताएं होती हैं उनको भी जरा ध्यान रखिएगा। पहला आप लोग ध्यान रखे रहिएगा मिस यूनिवर्स, ठीक है। इसके अलावा ध्यान रखना है हमें कौन सा, मिस इंटरनेशनल, मिस इंटरनेशनल। इसके अलावा हमें क्या ध्यान रखना होगा, मिस वर्ल्ड, मिस वर्ल्ड। और मिस वर्ल्ड के अलावा क्या ध्यान रखना होगा, मिस अर्थ, ठीक है। तो ये प्रतियोगिताएं होती हैं ब्यूटी पेजेंट्स की, ठीक है। अच्छा, नाइनटीन फिफ्टी वन में शुरू किया गया था और सबसे पहली बार ये प्रतियोगिता किसने जीती थी, किकी हैकिंसन, ठीक है। अच्छा, ये कहाँ को बिलोंग करती थी, स्वीडन को, ठीक है। अब देखो हमें ट्रिक क्या दिख रही है हमारी, ट्रिक आप जैसा देख सकते हो, मैड प्यार। मैड प्यार क्या है, ध्यान दीजिए।
मैड प्यार, पागल प्यार लोग कहते हैं ना, तो ऐसे याद रखना। या आपको अगर नहीं लग रहा है तो मैड पी वाई आर याद रखो, ठीक है, जो भी आपको समझ आए। अब इसमें से क्या क्या है, एम से कौन हो जाएंगी? मानुषी छिल्लर। ए से कौन हो जाएंगी? ऐश्वर्या राय। डी से हो जाएंगी डायना हेडन। यहाँ पे देखिए, पी से हो जाएंगी प्रियंका चोपड़ा, वाई से युक्ता मुखी और आर से रीता फरिया। ये पॉइंट्स को ध्यान रखे रहिएगा। ये लोग आपकी कौन है? ये लोग मिस वर्ल्ड है, मिस यूनिवर्स या कुछ भी अपने मन से आपको नहीं बनाना है, ठीक है। मैड, पी वाई आर या प्यार, आपको जो समझ आता है, ठीक है। Manushi Chhillar, Aishwarya Rai, Diana Hayden, Priyanka Chopra, Mukta sorry Yukta Mukhi and Rita Faria. Okay, चलो अब जरा इन लोगों के बारे में हल्की हल्की सी बातें कर लेते हैं। इनमें से आप लोग ऐश्वर्या राय और प्रियंका चोपड़ा के बारे में तो उतना जानते होंगे जितना मैं आपको शायद बता भी ना पाऊँ, ठीक है। नाउ सी, सबसे पहले मानुषी छिल्लर जी की बात कर लें तो ये मतलब ये कहा जाता है कि ट्रू एग्जाम्पल है ब्यूटी विद ब्रेन की, ठीक है। इन्होंने अपनी डिग्री ली है Bhagat Phool Singh government medical college से सोनीपत में, ठीक है। ये एक ट्रेंड कुचिपुड़ी डांसर है, साथ ही साथ में इन्होंने ट्रेनिंग किसके अंडर ली है? लेजेंडरी डांसर्स राजा और राधा रेड्डी के अंडर और कौशल्या रेड्डी के अंडर, ठीक है। तो मतलब जो कहा जाता है ना कि कोई आपके सामने साक्षात ब्यूटी विद ब्रेन हो, ये उसकी बहुत बड़ी एग्जाम्पल है। 2017 में इन्हें ये खिताब मिला था। अगला देखिएगा, उन्नीस सौ चौरानवे में ये खिताब मिला था ऐश्वर्या राय जी को। ऐश्वर्या राय जी भी अपने तरफ से जो कहा जाए ना कि एक एग्जाम्पल दी जाती है, ब्यूटी की एक एग्जाम्पल दी जाती है, ठीक है। तो इन्हें ये टाइटल कब मिला था? 1994 में। और इनकी जो पहली, ये मूवीज में भी काफ़ी सारी मूवीज में आ चुकी हैं, बहुत अच्छी अच्छी मूवीज हैं, आप लोगों ने देखी भी होंगी। गुरु हो गई आपकी, देन गुजारिश हो गई, काफ़ी अच्छी अच्छी मूवी है। लेकिन इनकी जो डेब्यू मूवी थी ये कौन सी थी? मणि रत्नम जी की इरोवर, ठीक है। फिलहाल में ये बच्चन खानदान की बहू है। ओके, एनीवे अगला देखिए, उन्नीस सौ संतानवे में ये डायना हेडन जी को मिला था, ठीक है। ये एक एंग्लो इंडियन फैमिली की हैं जो एक इवेंट मैनेजर की तरह से काम करती थी। अब ये याद रखिएगा, ये फेमिना मिस इंडिया भी जीती थी उन्नीस सौ संतानवे में। किन की बात हो रही है? डायना हेडन जी की। कौन कौन सी होगी? ये एक एंग्लो इंडियन है, ठीक है, इवेंट मैनेजर की तरह काम करती थी। चलिए ठीक है, ये जरूर याद रखिएगा कि ये एक फेमिना मिस इंडिया भी जीत चुकी है, कब? 1997 में, ठीक है। अगला 2000 में प्रियंका चोपड़ा जी को ये खिताब मिला था। प्रियंका चोपड़ा जी को ही तो जो भी कहा जाए, इनको जितनी भी इनकी तारीफ की जाए वो कम है, ठीक है। कहाँ से कहाँ, मतलब हॉलीवुड में भी खुद को रिप्रेजेंट कर देना और अपने देश का नाम रोशन करना बहुत बड़ी बात है। ये इंडियन एक्ट्रेस है, सिंगर, फिल्म प्रोड्यूसर, फिलेंथ्रोपिस्ट, जैसा आप सभी को पता है। इन्हें मिस वर्ल्ड का खिताब मिला कब? 2000 में। हाईएस्ट पेड और मोस्ट पॉपुलर इंडियन सेलिब्रिटीज में से एक है। इसके अलावा इन्हें पद्मश्री मिल चुका है, नेशनल अवार्ड मिल चुका है, फिल्म फेयर मिल चुका है। साथ ही साथ में इन्हें नेशनल और ग्लोबल यूनिसेफ गुडविल एम्बेसडर भी चुना गया था चाइल्ड चाइल्ड राइट्स के लिए 2010 और 2016 में। फिलहाल में ये अमेरिकन सिंगर निक जोनस के से इनका जो है विवाह हुआ है, ठीक है।
उन्नीस सौ निन्यानवे में युक्ता मुखी को मिला था, ठीक है, ये भी काफी सारी मूवीज में जो है देखी जा चुकी हैं। फिर जरा ध्यान दीजिएगा, इसके अलावा उन्नीस सौ छाछठ में जो है रीता फारिया, अब सोचो उन्नीस सौ छाछठ है ना, ये पहली ऐसी महिला थी, भारतीय महिला, जिन्हें इंटरनेशनल टाइटल दिया गया था, ठीक है। ये डबलिन में रहती हैं और हस्बैंड जो है डेविड पॉवेल है। ये पहली ऐसी भारतीय महिला थी जिन्हें एक इंटरनेशनल टाइटल मिला था, इसलिए इनके नाम को खास तौर पर याद रखना है आप लोगों को, ठीक है। चलो खैर, एक बार हम लोग फिर से देख लेते हैं जो हमारी ट्रिक थी। ये हमारी ट्रिक आ गई, मैट पी वाई आर या मैट प्यार, आप लोग जैसे याद रखो। मानुषी छिल्लर, ठीक है, ऐश्वर्या राय, डायना हेडन, प्रियंका चोपड़ा, युक्ता मुखी और रीता फारिया। सबसे पहली बार किसे मिला? रीता फारिया जी को मिला था, ठीक है। चलो, अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लगा हो तो सेशन को एक एक बार लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल सब्सक्राइब कर लो और आपको बेल आइकन दिखता होगा इसे प्रेस कर देना, ताकि जितनी भी वीडियोस हैं इनके बारे में आप लोगों को समय से पता लगता रहे, ठीक है। फिर मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए घर पे रहो, स्वस्थ रहो और ध्यान दो। Take care, love you, bye.